ग्लेस परिवार को मेरा नमस्कार। दोस्तों, मैं आपके परिवार का साथी सरबजीत सिंह बोल रहा हूँ। आज की मेरी बात प्रोडक्ट से जुड़ी हुई है। जिस प्रकार मानव शरीर में रीढ़ की हड्डी का महत्व है, वही महत्व हमारे बिजनेस में हमारे प्रोडक्ट्स यानी कि उत्पाद का है। प्रोडक्ट हमारे बिजनेस की रीढ़ की हड्डी है दोस्तों। दूसरी बात, आपको ये पता होना चाहिए आपके पास है क्या। मान लीजिए आपके हाथ में एक पत्थर है जो कि चमक रहा है, लेकिन आप यही नहीं जानते कि वो हीरा है, तो वो आपके लिए क्या है? वो एक पत्थर है। तो जब आप इसे किसी को भी ऑफर करेंगे तो आप इसे पत्थर की तरह ही ऑफर करेंगे। लेकिन अगर आप जान जाएं कि हीरा क्या होता है, हीरा अनमोल होता है और उसकी कीमत क्या है, फिर आपको उसको देने का तरीका, आपका कॉन्फिडेंस कुछ और ही होगा। इसीलिए दोस्तों, हमारे बिजनेस में आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो उत्पाद आपके पास मौजूद हैं उसकी पावर क्या है, उसमें क्या-क्या चीज़ें डली हुई हैं और वो कैसे दूसरों से बेहतर है। आज मैं आप सब लोगों के साथ एक नौ सूत्री कार्यक्रम शेयर करूंगा। ये प्रोडक्ट की ट्रेनिंग जो अब आपके पास अलग-अलग हिस्सों में आएगी, उसमें हर उत्पाद के साथ, हर प्रोडक्ट के साथ नौ सवाल जुड़े होंगे। आपको केवल इन नौ सवालों के जवाब देने हैं और इन नौ सवालों के जवाब देते देते आप अपने हर प्रोडक्ट के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से जानकारी जान जाएंगे। और जब आप इसे किसी को देंगे तो पूरे कॉन्फिडेंस और विश्वास के साथ देंगे और आप इसे ये कह पाएंगे कि एक बार मेरे कहने पे इस्तेमाल करके देख, अगर नहीं समझ में आया तो पैसे वापस। लेकिन ये बात तब आएगी जब इसके साथ दो चीज़ें जुड़ी होंगी। पहला, आपका सेल्फ यूसेज, यानी कि आप उस प्रोडक्ट को खुद यूज़ कर चुके हो, और दूसरा, आपके पास प्रोडक्ट का ज्ञान हो। अगर ये दो चीज़ें आपके पास मौजूद है तो आप इसे बिल्कुल वैसे ही ऑफर करेंगे। तो दोस्तों, ये दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक, आप अपने प्रोडक्ट के खुद यूज़र बने। यूज़र क्यों बनना है, उसके दो कारण है। पहला, आप किसी को वही दे सकते हैं जो आपके पास हो। अगर आपने प्रोडक्ट को यूज़ किया होगा तो ही वो कॉन्फिडेंस आपकी आंखों में होगा, आपकी बातों में होगा, वो विश्वास आपकी बॉडी लैंग्वेज में झलकेगा। और दूसरा, आप मुझे बताएं, जिस प्रोडक्ट को यूज़ करने से आपके सपने पूरे होते हों, जिस प्रोडक्ट को यूज़ करने से आपके बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ सकें, जिस प्रोडक्ट को यूज़ करने से आप अच्छे घर में, अच्छी गाड़ी में घूम सकें, तो आपको उस प्रोडक्ट को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। जो एग्जाम्पल मैं सालों से देता आ रहा हूँ कि सचिन तेंदुलकर वो जूते पहनकर खेलता था जिसे खेलने के लिए उसे पैसे मिलते थे।
वो बैट के ऊपर वो उसका स्टिकर लगाता था जो कंपनी उसे पैसे देती थी। उसी तरह से ग्लेज वो कंपनी है दोस्तों जो आपके सपने पूरे करेगी। ग्लेज के प्रोडक्ट्स आपकी लाइफ चेंज करेंगे, इसलिए आपको इन प्रोडक्ट को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अगर आप संतुष्ट हैं तो आगे कस्टमर को बताएँ, और अगर आपको लगता है कि आप संतुष्ट नहीं हैं तो आप हमें बताएँ, हम उसे और बेहतर करेंगे, लेकिन आप यूज़ ज़रूर करें दोस्तों। दूसरी बात, ट्रेनिंग। आपके पास ये नौ सवालों के जवाब यदि हर प्रोडक्ट से संबंधित हैं तो आप किसी के साथ भी बैठकर अपने प्रोडक्ट को बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हैं और आप उसे सेल कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं ये नौ सवाल कौन-कौन से हैं। सबसे पहला, उत्पाद का नाम यानी कि नेम ऑफ प्रोडक्ट। दूसरा, उसमें डले हुए मुख्य तत्व यानी कि की इंग्रेडिएंट्स। तीसरा, उन मुख्य तत्व की विशेषताएँ यानी कि स्पेशलिटी। चौथा, उसे यूज करने से क्या लाभ होगा यानी कि बेनिफिट्स। पांचवा, उसे उपयोग करने की विधि यानी कि उसकी यूसेज डायरेक्शन। छठा, उसकी कॉस्ट यानी कि उसकी कीमत। सातवां, प्रति उपयोग मात्रा यानी कि क्वांटिटी पर यूसेज, आपको कितना इस्तेमाल करना है हर बार। आठवां, प्रति उपयोग लागत, उसे यूज करने से हर बार आपकी जो कॉस्ट है वो कितनी होगी। और नौवां, आपका अनुभव यानी कि my experience उस प्रोडक्ट से जुड़ा हुआ। आइए अब इस बात को मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ। जो मेरा पहला सवाल है उत्पाद का नाम यानी कि नेम ऑफ प्रोडक्ट, वो है एलोवेरा हैंड वॉश। दूसरा सवाल मुख्य तत्व, इसमें है नींबू और एलोवेरा। तीसरा सवाल इसकी विशेषता, नींबू में एंटी माइक्रोबियल गुण है, एलोवेरा नमी का बेहतरीन स्रोत है जो कि आपके हाथों को मॉइस्चराइज करता है। चौथा, लाभ यानी कि जो की इंग्रेडिएंट है उसको यूज करने से क्या लाभ होगा। प्राकृतिक नींबुओं का अर्क कीटाणुओं का नाश करके बेहतरीन स्वच्छता एवं खुशबू प्रदान करता है। इसमें डला हुआ एलोवेरा हाथों को रूखे होने से बचाकर कोमल बनाता है। अगला सवाल उपयोग विधि यानी कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है। पंप को एक बार दबाकर लिक्विड हैंड वॉश को निकालें, झाग बनाते हुए हाथों को, उंगलियों को नाखून के बीच में मलें और साफ पानी से धो लें। अगला सवाल इसकी कॉस्ट यानी कि लागत, इसकी एमआरपी है एक सौ अस्सी रुपये। सातवां सवाल इसकी मात्रा प्रति उपयोग यानी कि क्वांटिटी पर यूसेज, ये है मात्र दो एम एल यानी आपको एक बार में दो एम एल यूज़ करना है।
आठवां सवाल, प्रति उपयोग लागत। दोस्तों, केवल एक रुपये इकतीस पैसे में आपकी सेहत की सुरक्षा होती है और साथ में आपके हाथ सुंदर और कोमल बनते हैं। और नौवां सवाल है मेरा अनुभव, यानी कि आपका खुद का तजुर्बा क्या है उस प्रोडक्ट को यूज़ करने का। ये जब आप किसी के साथ बात करेंगे तो आप खुद बताएँगे कि मेरा तजुर्बा क्या है। जब मैंने इस हैंड वॉश को यूज़ करना शुरू किया तो मुझे इससे ये फ़र्क महसूस हुआ। पहले के हैंड वॉश से मेरे हाथ रूखे हो जाते थे, इस हैंड वॉश से मेरे हाथ पहले से मुलायम रहते हैं, खुशबू रहती है, फ्रेशनेस रहती है और साथ में सुरक्षा भी रहती है। तो आप केवल एक रुपये इकतीस पैसे में एक बार इसको यूज़ करके अपनी सेहत को भी संभालते हैं, उसका भी ध्यान रखते हैं और साथ-साथ अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार एक उदाहरण के ज़रिए मैंने आपको ये समझाया कि कैसे हर प्रोडक्ट के साथ जुड़े हुए नौ सवालों के जवाब जवाब देते हैं तो आपके पास प्रोडक्ट की संपूर्ण जानकारी आ जाती है और आप ये फ़र्क लगा पाते हैं कि वो एक पत्थर नहीं, वो एक हीरा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरी ये बात आप सब लोगों को ज़रूर समझ में आएगी और आप इस पे काम करेंगे तो आपको कामयाबी निश्चित मिलेगी। अब आपके पास एक एक कर कर प्रोडक्ट की ट्रेनिंग्स आएंगी। हमारी जो रेंज है, जैसे कि हमारी एग्री रेंज कृषम है, उसकी जानकारी आपके पास आएगी। आपको केवल हर प्रोडक्ट के साथ जुड़े हुए ये नौ सवाल और इनके जवाब देने हैं। दूसरी आ गई आपकी गैलवेदा जो हमारी रेंज है, तीसरा हमारी न्यूट्रिशन की रेंज और चौथा हमारी पर्सनल केयर की रेंज। इनमें कुछ कुछ उत्पाद होंगे जिनकी ट्रेनिंग आपके पास आएगी और इसी को ध्यान में रखते हुए जो बाकी उत्पाद आपको हम एज अ होमवर्क दे रहे हैं कि आपने जो बचे हुए उत्पाद हैं उसके ऊपर खुद इसको तैयार करना है। आपने अपने वीडियोस रेडी करने हैं और अपनी डाउनलाइंस को देने हैं। आपके पास हर प्रोडक्ट का संपूर्ण लिटरेचर आएगा जिसमें आठ सवालों के जवाब होंगे, क्योंकि नोवा आपका तजुर्बा है जो आपको खुद शेयर करना है। तो ये आठ सवाल और उनके जवाब आपके पास भेजे जा रहे हैं। नोवा आपने खुद लिखना है। मैं उम्मीद करता हूँ इसे इस्तेमाल करके आप अपने सपनों को ज़रूर पूरा करेंगे। मेरी शुभकामनाएं आप सबके भविष्य के लिए। जय हिंद, गो गैलवे।